लास्ट ईयर ही एम आई ने लॉन्च किया था Redmi K20 Pro flagship smartphone, जो उस टाइम मार्केट के हिसाब से काफ़ी और ओवर प्राइस था। काफ़ी लोगों ने इस फ़ोन को इग्नोर किया था क्योंकि ये फ़ोन काफ़ी ओवर प्राइस उनको लगा था। लेकिन जबकि अब वन ईयर हो गया है, अब ये फ़ोन उस प्राइस पे नहीं, कुछ अलग प्राइस पे मिल रहा है। तो लेकिन बहुत सारे के लोग के मन में ये कन्फ्यूजन है कि वन ईयर हो गया है, ये फ़ोन पुराना हो गया है। तो मैं आपको इस वीडियो में इस फ़ोन के बारे में बताऊंगा कि आपको ये फ़ोन क्यों लेना चाहिए। सबसे पहले तो मैं वीडियो स्टार्ट होने से पहले ये बताऊंगा कि आप इस वीडियो में बने रहे और इस फ़ोन के बारे में सब चीज़ एक एक करके मैं बताऊंगा। Redmi K20 Pro, इस फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। इस फ़ोन में जो बैक देखने को हमें मिलता है वो ग्लास का यूज़ किया गया है और मुझे सबसे अच्छी बात ये ये लगी इस फ़ोन में आगे और पीछे हमें गोरिल्ला ग्लास 5 का सपोर्ट मिल जाता है। साथ ही साथ हमें फ्रेम जो है मेटल का देखने मिल जाता है, जिससे फ़ोन इन हैंड और भी प्रीमियम लगता है। मैं एक और फ़ोन यूज़ करता हूँ सिक्स मंथ से, Realme X2 Pro flagship वो भी है, उसमें भी ग्लास बॉडी का यूज़ किया गया है। लेकिन पर्सनली मैं दोनों फ़ोन को कंपेयर करूँ, X2 Pro और K20 Pro, मुझे glass body Redmi K20 Pro का काफ़ी शानदार लगा और मुझे बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगा। अब बात करें इस फ़ोन की display क्वालिटी के बारे तो इस फ़ोन में हमें 6.39 इंच की full H D plus AMOLED display देखने मिल जाता है। और जबकि ये इस फ़ोन में सुपर एमोलेड display है तो आप हमें व्यूइंग एंगल और colour balance well maintain well maintain देखने मिल जाता है। वहीं पर हम लोगों को H D R ten content का भी सपोर्ट देखने मिल जाता है। तो display के मामले में तो आप एक निश्चिंत रह सकते हैं कि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। और गेमर हो या मल्टीमीडिया इंजॉय करना चाहते हो, दोनों में आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिल जाएगा। अब बात करें तो performance के बारे तो इस फ़ोन में सबसे अच्छी बात यही इस है कि इसकी performance. इस फ़ोन में आपको Snapdragon 855 का processor मिल जाता है। जैसा कि हम लोग को पता है ये एक flagship processor है। Day to day to day user हो या फिर आप गेमर हो, दोनों में आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिल जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इस फ़ोन में एक one hour call of duty खेल के देखा और सबसे अच्छी बात आप लोग को ये लगेगा कि ये फ़ोन हीट करता है या नहीं, इसमें आपको लिक्विड कूलिंग सिस्टम का सपोर्ट मिल जाता है। आपका फ़ोन अगर हीट भी करता है तो जल्द से जल्द उस फ़ोन को आप कूल कर देता है, जिससे आप और भी ज़्यादा से ज़्यादा गेमिंग का अच्छा एक्सपीरियंस ले सकते हैं। और बात करें तो इस फ़ोन के camera सेटअप के बारे तो इस फ़ोन में हमें ट्रिपल camera सेटअप देखने को मिलता है।
और यहाँ पर जो प्राइमरी camera यूज़ किया गया है वो eighty forty eight megapixel Sony I M X का हमें देखने को भी मिल जाता है। और वही इस फ़ोन में 30 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर देखने को भी मिलता है। और इस फ़ोन में 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस भी देखने को मिलता है। वहीं फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें हमें 20 मेगापिक्सल का आपको आगे फ्रंट में camera देखने को मिलता है, जो काफ़ी अच्छी फ़ोटोज़ क्लिक करता है। और मैंने कुछ camera से फ़ोटो क्लिक किए हैं, आप खुद देख सकते हो। कुछ camera सैंपल मैंने क्लिक किए हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा कि इस फ़ोन की camera की क्वालिटी camera की क्वालिटी के बारे में। लास्ट में मैंने सोचा कि वीडियो ख़त्म होने से पहले एक बार मैं स्पीकर टेस्ट भी कर लूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग अब भी हैं जो Redmi K20 फ़ोन लेना चाहते हैं। तो मैंने उनके लिए एक छोटा सा स्पी स्पीकर टेस्ट मैंने कर लिया Redmi K20 का, तो मुझे काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिला। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कितनी अच्छी साउंड है।
Let's get money, mother. Get money. Get money, mother. Get money. Let's get money, mother.
कि आपने वीडियो में देखा ही होगा Redmi K20 Pro के बारे में मैंने जो जो भी उनकी उसकी अच्छी फीचर्स थी मैंने आपको दिखा दिया। अब बात आती है कि आपको ये फ़ोन लेना चाहिए 2020 में, लेना तो चाहिए ये फ़ोन, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आपको किस प्राइस में लेना चाहिए। क्योंकि जैसा कि मैं अभी चेक कर पा रहा हूँ फ्लिपकार्ट पे करंट में, तो ये फ़ोन आपको 27,000 पे उपलब्ध है। लेकिन जब मैंने ये फ़ोन बाय किया था सिक्स मंथ पहले, तो ये फ़ोन मुझे 22,000 में मिला था। तो उस समय कुछ ऑफ था फ्लिपकार्ट का, तब मुझे ये फ़ोन 22,000 में मिल गया था। लेकिन आप ये गलती मत कीजिएगा, आप 27,000 में ये जो प्राइस शो करा है इसमें आप मत लीजिएगा, क्योंकि इसमें अभी ये फ़ोन अगर आपको 22 से 23 में मिल रहा है तब आप ये फ़ोन परचेज ज़रूर करें। फ़िलहाल इसमें ICICI क्रेडिट कार्ड पे भी कुछ ऑफ चल रहा है, आप फ्लिपकार्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके सर्च भी कर सकते हो तो आपको पता चल जाएगा। लेकिन मैं सजेस्ट यही करूंगा कि आप कम से कम 24 से 23 तक में ये फ़ोन लें, क्योंकि ये फ़ोन बहुत ही बेहतर है, लेकिन 28 29 में ना परचेज करें।